Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन, यानी कि कैसे प्रिज्म से प्रकाश अपवर्तित होती है, आर पार होती है, ये हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और समझेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप लोगों के मन में ये ज़रूर सवाल उठ रहा होगा कि आखिर प्रिज्म कहते किसे हैं। तो देखिए, दो त्रिभुजाकार और तीन आयताकार कांच के सतहों से घिरे पृष्ठ को प्रिज्म कहते हैं। और ये डिफिनेशन हो गया और मुझे यकीन है कि आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा, इसीलिए मैं आप लोगों को समझाने के लिए कुछ जुगाड़ लगाई हूँ। देखिए, इसको आप बोल सकते हैं प्रिज्म, लेकिन रियल वाले प्रिज्म और इसमें अंतर ये है कि ये कांच का नहीं बना हुआ है और जो रियल वाला प्रिज्म होता है ना वो कांच का बना होता है, लेकिन हाँ स्ट्रक्चर इसी तरह रहता है। देखिए, दो त्रिभुजकार लिखा है ना, देखिए इसमें भी दो त्रिभुज है। पहला त्रिभुज आपके सामने दिख रहा है ये वाला, और दूसरा त्रिभुज ये वाला, ठीक है। तो ये दो त्रिभुज हो गया ना, तो इसी को बोला जाता है दो त्रिभुजकार। और इसमें आयत भी है, पहला आयत ये है, ठीक है, दूसरा आयत ये है, ठीक, और तीसरा आयत ये है। तो ये तीन आयताकार हो गए, यानी कि दो त्रिभुजकार और ये तीन आयताकार सतहों से घिरे पृष्ठ को क्या कहते हैं, प्रिज्म कहते हैं। और वो अगर वो कांच का हो गया तो रियल वाला प्रिज्म हो गया, और ये कांच का नहीं है तो ये नकली वाला प्रिज्म हो गया, ठीक है, क्लियर बात। और कांच का रहेगा तो रियल हो जाएगा और इसमें किरणें आर पार हो जाएंगी। ये कागज़ है, इसमें आर पार कैसे होगा, नहीं होगा, ठीक है। तो अब आप इसको असली समझ लीजिए, रियल वाला, इसको कांच समझ लीजिए, ठीक है। और इससे हम लोग प्रकाश का अपवर्तन कराएंगे, यानी कि आर पार कराएंगे, ठीक है। कैसे प्रकाश आर पार होगी, ये जो आयताकार पृष्ठ है ना, ये वाला आयताकार पृष्ठ, इसी से प्रकाश इस तरह आपतित होगी और इसके अंदर सीधे जाएगी और फिर अपवर्तित होगी, यानी कि एक दूसरे सतह से निकलेगी, ठीक है। और इसी का स्ट्रक्चर सिर्फ आगे वाला भाग इस तरह मैं बना दी हूँ, देखिए, ठीक है, ये वाला भाग ऐसे बना दी हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यही वाली सतह से ऐसे हम लोग अपवर्तन किरण को लेकर जाएंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे, ठीक है, क्लियर बात। अब मैं इसको रख देती हूँ, बस इसको, इसका यहीं तक काम था। आगे अब हम लोग बोर्ड पर समझेंगे। अब देखिए, प्रिज्म के इस सतह पर अब ऐसे प्रकाश ऐसे आपतित हो गई, यानी कि आ गई, और इसीलिए इस आने वाली किरण को हम लोग क्या बोलते हैं, आपतित किरण। इसका कोई नाम दे दीजिए, मान लीजिए मैं P और Q दे दे रही हूँ। आप जरूरी नहीं है कि P Q ही देंगे, आप कोई और नाम भी दे सकते हैं, A B C D, ठीक है, कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर P और Q क्या है, आपतित किरण है। मैं यहाँ पर लिख भी दे रही हूँ P और की Q आपतित किरण, अब देखिए इस सतह के किस बिंदु पर ये किरण आ रही है, तो इस बिंदु पर, इसीलिए इस बिंदु को क्या बोला जाता है, आपतन बिंदु। अब इस पर 90 डिग्री का लाइन यानी कि अभिलंब खींचिए। कैसे खींचेंगे, मान लीजिए कोई सीधा लाइन होता है तो आप लोग ऐसे अभिलंब खींचते हैं, ये, ये होता है एकदम इस लाइन के सीधा में अभिलंब होता है। उसी तरह ये वाला लाइन ऐसे ही मोड़ दिया गया है ऐसे, तो इस पर ऐसे सीधा होगा ना, तो आप लोग इसी तरह 90 डिग्री का लाइन ऐसे सीधा खींचेंगे, ठीक है, ऐसे ये हो गया 90 डिग्री का लाइन, ठीक। अब देखिए, अब ये जो प्रिज्म है ये किससे मिलकर बना हुआ है, कांच से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। और जो आपका किरण आ रही है वो कहाँ से आ रही है, हवा से, यानी कि बाहर का माध्यम क्या है, हवा, यानी कि वायु, वायु लिख दे रही हूँ, ठीक है। अब आप हमें बताइए कौन विरल माध्यम होगा और कौन सघन माध्यम होगा। जिस माध्यम में प्रकाश की स्पीड ज़्यादा होती है, प्रकाश की चाल ज़्यादा होती है, उसको बोला जाता है विरल माध्यम। और जिस माध्यम में प्रकाश की चाल कम होती है, स्पीड कम होता है, उसको बोला जाता है सघन माध्यम। तो आप हमें बताइए कि वायु और कांच दोनों में किसमें स्पीड ज़्यादा होगी प्रकाश की? तो ऑब्वियसली बात है कि वायु यानी कि हवा में प्रकाश की स्पीड ज़्यादा होगी, इसीलिए विरल माध्यम हवा को बोल देंगे, ठीक है। और कांच में इसकी अपेक्षा कम होगी स्पीड, इसीलिए इसको क्या बोल देंगे, सघन माध्यम, ठीक है। क्लियर बात। अब देखिए, अब इस तरह हवा से ऐसे प्रकाश आ रही है, अगर ये प्रिज्म नहीं रहता तो ये ऐसे सीधे चली जाती, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता, ऐसे सीधे चली जाती, ठीक है, ऐसे। लेकिन यहाँ पर प्रिज्म आ गया है। अब ये किरण विरल माध्यम से सघन में जा रही है, यानी कि हवा से कांच में जा रही है, तो अब ये अपने पथ से विचलित होगी, यानी कि अपने रास्ते से विचलित होगी। और मैं आपको बता चुकी हूँ कि जब कोई किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वो अभिलंब की ओर झुकती है। तो यहाँ पर अभिलंब कौन सा है, ये ना अभिलंब है, तो इस अभिलंब की ओर झुकेगी, यानी कि ऐसे जा रही थी, अब ऐसे झुक जाएगी, अभिलंब की ओर झुक जाएगी, तो थोड़ा सा हल्का सा ऐसे ही झुक जाएगी, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गई, अपवर्तित हो गई, इसीलिए इस किरण को बोला जाता है अपवर्तित किरण। इसका कोई नाम दे दीजिए क्यू और आर। क्यू और आर क्या हो गया, अपवर्तित किरण हो गया, अपवर्तित किरण। इसको मैं लिख भी दे रही हूँ अपवर्तित किरण, ठीक। क्यू और आर अपवर्तित किरण हो गया। अब देखिए यहाँ पर तो एक बार अपवर्तन हो गया, फिर भी अपवर्तन होगा एक बार और, क्यों? क्योंकि यहाँ पर फिर से सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी, ठीक है। तो सघन माध्यम से जब विरल माध्यम में जाएगी तो यहाँ पर हम फिर से अभिलंब खींचेंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे इस बिंदु पर क्या खींच दिए, अभिलंब खींच दिए।
ऐसे सीधा खींचना होता है, आप लोग सीधा खींचिएगा स्केल से, ठीक है। ये हो गया अभिलंब, ऐसे ये सीधे जाना चाहिए था, ठीक है, इसको, लेकिन सघन से विरल में जा रही है तो अब सीधे थोड़ा ना जाएगी, माध्यम चेंज हो गया। तो अब क्या होगा, ये अभिलंब से दूर हटेगी। जब कोई किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। तो ये देखिए, ये है अभिलंब और ऐसे जा रही थी, तो अब इस अभिलंब से ऐसे दूर हट जाएगी और ऐसे चली जाएगी, ऐसे इसका अपवर्तन हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये इस, इस किरण का भी कोई नाम दे दीजिए आर एस। तो ये दो बार अपवर्तन के बाद जो किरण निकली है आर एस, इस किरण को क्या बोलेंगे, nirgat kiran. तो यहाँ पर आर एस क्या हो गया, nirgat kiran हो गई। क्या हो गई, nirgat kiran, ठीक। तो यहाँ पर पहली किरण आपतित किरण, एक बार अपवर्तन हुआ तो अपवर्तित किरण, दूसरी बार अपवर्तन हुआ और किरण निकल गई तो इसीलिए nirgat kiran, ठीक है। इसमें जरा कोण को देख लेते हैं। आपतन कोण है, आपतित किरण और अभिलंब, इन दोनों के बीच के कोण को क्या कहते हैं, एंगल आई, यानी कि आपतन कोण। यहाँ पर एंगल आई कोण आई क्या है, आपतन कोण, ठीक है, आपतन कोण। यहाँ पर ठीक से मैं लिख दे रही हूँ, एक मिनट। आपतन कोण हो गया, आपतन कोण हो गया। अब देखिए अपवर्तन कोण ये है अपवर्तित किरण और ये है अभिलंब, इन दोनों के बीच को कोण को क्या बोला जाता है, अपवर्तन कोण। यहाँ पर दो दो ठो आर वन और are to हो जाएगा, तो यहाँ पर अपवर्तन कोण हो गया। अब फिर से दूसरा बार अपवर्तन हुआ, यानी कि nirgat kiran निकली है, तो अब ये nirgat kiran और इस अभिलंब के बीच के कोण को बोला जाता है निर्गत कोण, एंगल ई, यानी कि कोण ई। तो इस कोण ई को क्या बोल देंगे, nirgat kiran, सॉरी निर्गत कोण। निर्गत कोण क्यों, क्योंकि ये nirgat kiran, इस nirgat kiran और इस अभिलंब के बीच का कोण है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, निर्गत कोण। अब यहाँ पर एक और चीज़ आपको मिलेगा, इसको जरा पीछे मिलाइए, आर एस किरणों को जरा पीछे मिलाइए, देखिए कहाँ पर मिल रही है, इस बिंदु पर मिल रही है। और इन दोनों के बीच के कोण को बोला जाता है एंगल डी, यानी कि कोण डी। और कोण डी है vichlan kodh. क्या है, vichlan kodh. यानी कि vichlan kodh हमें ये बताता है कि ये जो आपतित किरण आपतित हुई है ये कितना डिग्री से विचलित हो गई, कितना डिग्री झुक गई, ये हमें vichlan kodh बताता है। यानी कि अगर मान लीजिए प्रिज्म नहीं रहता, ऐसे ये किरण क्या होती, सीधी चली जाती, लेकिन प्रिज्म के रहने की वजह से ये कितना डिग्री झुक गई, कितना इसका झुकाव हुआ, ये कोण हमें यही बताता है एंगल डी, यानी कि कोण डी। इसीलिए इसको बोला जाता है vichlan kodh, क्योंकि ये हमें बताता है कितना विचलित हुई है किरण, कितना झुक गई है, अपने रास्ते से कितना डिग्री विचलित हो गई है, ठीक है, इसीलिए इसको बोला जाता है vichlan kodh. अब लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो प्रिज्म से प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी। तो अगर वीडियो समझ में आ रहा है लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियोस को और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगी आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।